दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे झारखंड T20 टूर्नामेंट के एक और मुकाबले के बारे में जो खेला जाएगा DHA vs JAM के बीच में। अगर पिच के बारे में बात करें तो दोस्तों पूरी तरह से गुमराह करने वाली पिच है। कई बार दोस्तों यहाँ पे 100 का टारगेट है वो भी चेस नहीं हो पाता, तो कई बार 160 से 70 का टारगेट भी सामने वाली टीम ईजिली यहाँ पे विन कर लेती है। तो ये जो पूरी लीग है दोस्तों आपके लिए स्मॉल लीग में बहुत ही हाई रिस्क की लीग रहेगी, क्योंकि अगर आप बल्लेबाजों को ट्राई करेंगे तो गेंदबाज अच्छा कर जाएंगे, अगर आप बॉलर्स को ट्राई करेंगे तो बल्लेबाज दोस्तों आपको आप पूरा लॉस करवा सकते हैं। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा इन मैचेस के अंदर जितना ज़्यादा हो सके दोस्तों आप ग्रैंड लीग को ही टारगेट करना, स्मॉल लीग यहां पर आपके लिए बहुत ज़्यादा लॉस वाली रह सकती है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे JAM के बारे में। इस टूर्नामेंट में अब तक 7 मुकाबले खेले हैं। 7 मुकाबलों में से दोस्तों इन्होंने 5 मुकाबले विन किए हैं और सिर्फ 2 मुकाबले ये हार कर आए हैं। टीम की ओर से अरविंद कुमार और यहाँ से विवेक कुमार आपको ओपन करते नजर आ जाएंगे। अरविंद कुमार ने दोस्तों 6 पारियों में से 2 अच्छी पारी खेली है, एक में 93, एक में 37, बाकी के मैचों में 5 का आंकड़ा नहीं छू पाए। वहीं पर विवेक कुमार के बारे में बात करें तो दोस्तों अपनी पारी को बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे हैं। 27, 42 और लास्ट मैच में 13 ये इनकी टॉप इनिंग है। बैटिंग के अलावा एक मैच में ऐसे इन्होंने बॉलिंग कर ली थी, टीम ज़्यादा इनसे बॉलिंग नहीं करवाती है। इनके बाद विशाल सिंह है, वन डाउन बैटिंग कर रहे हैं और बैटिंग में दोस्तों देखोगे या तो 0 के ऊपर अपना विकेट गंवाया है या फिर दोस्तों 3 मैचेस के अंदर हाफ सेंचुरी लगाई है। यानी एक बार सेट हो गए दोस्तों तो फिर 40-50 बना सकते हैं, लेकिन हो सकता है दोस्तों जल्दबाजी में जल्दी भी अपना विकेट गंवा दे। बैटिंग के अलावा दोस्तों एक मैच में 4 ओवर कंप्लीट डाले थे, उसमें उन्होंने 2 विकेट भी निकाले थे। उसके अलावा दोस्तों एक एक दो दो ओवर बॉलिंग कर रहे हैं, वहां पर इनको विकेट नहीं मिला हुआ। इनके बाद श्रेयस सागर हैं, नंबर 4 या 5 पे बल्लेबाजी करेंगे। अच्छे बल्लेबाज हैं दोस्तों, जैसे ही जल्दी विकेट गिरता है तो थोड़ा सा रोक कर बल्लेबाजी को अच्छे रन बना रहे हैं। 36, 36 और लास्ट मैच में 32 ये इनकी टॉप इनिंग रही है। तो टॉप ऑर्डर अगर कोलैप्स करता है तो वहां पर श्रेयस सागर आकर दोस्तों अच्छे रन लगा सकते हैं। अमित कुमार नंबर 4 और 5 पर खेल रहे हैं, 9 नाबाद लास्ट मैच में 1 बनाया। रजनदीप सिंह लास्ट मैच में नंबर 6 पर पहली बार बैटिंग करने का मौका मिला, 10 रनों का योगदान दिया। इनके बाद अतुल सुरवार है दोस्तों, बैटिंग में थोड़ा लेट आते हैं, ज़्यादातर नंबर 7 पर इनको मौका मिलता है। 7 नाबाद, 14, 32 नाबाद ये इनकी टॉप इनिंग है। लास्ट मैच में 2 रन बनाए। बैटिंग के अलावा प्लस पॉइंट दोस्तों इनका ये रहेगा कि ये आपको 3 से 4 ओवर बॉलिंग करके देंगे और बॉलिंग भी दोस्तों काफ़ी अच्छी कर रहे हैं। शुरू के 3 मैच में बॉलिंग की थी तो 3 विकेट और लास्ट के दोस्तों 2 मैच में बॉलिंग की है वहां पर 5 विकेट। तो बॉलिंग के दम पर दोस्तों अतुल बिल्कुल अच्छी पिक है, बैटिंग से ज़्यादा उम्मीदें आप नहीं लगा सकते हैं। राहुल प्रसाद टीम की कैप्टनसी कर रहे हैं, बैटिंग में 12 नाबाद इनका टॉप स्कोर है और आते भी दोस्तों नंबर 8 पर हैं, तो बैटिंग से तो उम्मीदें बिल्कुल नहीं रहेगी, लेकिन बॉलिंग में दोस्तों ये भी 4 ओवर कंप्लीट डालकर देंगे। शुरू के 4 मैच में 2 विकेट और लास्ट के 2 मैच में 2 विकेट, कुल मिलाकर दोस्तों बॉलिंग में राहुल प्रसाद बिल्कुल एक अच्छी पिक रह सकती है।
आशीष कुमार है दोस्तों, शुरू के खेले गए चार मैचेस के अंदर इनको चार विकेट मिले थे, लेकिन पिछले जो दो मैच है वहां पर काफ़ी अच्छा कमबैक किया और लास्ट के दो मैच में पांच विकेट निकाल कर आए हैं। तो आशीष कुमार भी दोस्तों बॉलिंग में बिल्कुल एक डिफेंशियल पिक रहेगी। इनके बाद संकट मोचन दोस्तों, संकट त्रिपाठी नाम से भी आपको नजर आ जाएंगे। चार मुकाबले खेले हैं, चारों मैच में दोस्तों ठीक ठाक बॉलिंग करके आए हैं। अब तक दोस्तों ये भी चार विकेट निकाल चुके हैं। मिथुन कुमार दोस्तों अभी तक कोई खास इनका प्रदर्शन नहीं रहा है, दो मैच है दोनों में विकेट लेस रहे हैं। और बात करें दोस्तों अगर चेंजेस की तो बस दोस्तों यहाँ पे जसकरण सिंह को ये वापस ला सकते हैं, बाकी दोस्तों ज़्यादा यहाँ पे चेंजेस की गुंजाइश नहीं लग रही। अगर चाहें तो दोस्तों एक बैटिंग में भी ये चेंज कर सकते हैं। तो जो भी कोई चेंज होगा तो उसकी पूरी अपडेट आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दोस्तों दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के नीचे भी मिल जाएंगे। अगर लिंक वर्क ना करे तो आप सीधा टेलीग्राम में जाके सर्च कर सकते हैं डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सर्च करके जुड़ सकते हैं टेलीग्राम के अंदर। अब हम बात कर लें दोस्तों DHA के बारे में। DHA की जो टीम है उसने भी सात मुकाबले खेले हैं, लेकिन इन्होंने दोस्तों सात मुकाबलों में से सिर्फ तीन मुकाबले विन किए हैं, चार मुकाबले ये हार कर आए हैं। टीम की ओर से नाजिम सिद्दीकी और आर्यन हुड्डा आपको ओपन करते नजर आ जाएंगे। सिद्दीकी का प्रदर्शन देखोगे दोस्तों तो स्टार्टिंग में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे थे, बाद में देखोगे दस, पंद्रह, अठारह, पाँच पे अपना विकेट गंवा दिया, लेकिन लास्ट मैच जो रहा था दोस्तों सिद्दीकी के लिए काफ़ी बड़ा मुकाबला रहा था, उसमें दोस्तों इन्होंने इकहत्तर रन बनाए। इस पारी को अगर निकाल दें तो कोई खास सिद्दीकी की बल्लेबाजी नहीं रही है, लेकिन दोस्तों बल्लेबाज काफ़ी अच्छे हैं, लंबे टाइम से खेल रहे हैं, अनुभवी प्लेयर हैं। आर्यन हुड्डा के बारे में बात करें तो बारह, इकतालीस नाबाद तेईस और दोस्तों लास्ट मैच में ग्यारह, ये इनकी चार टॉप इनिंग है, बाकी दो मैच में खाता नहीं खोल पाए। सत्या सेतु दोस्तों टीम के काफ़ी अच्छे भरोसेमंद बल्लेबाज हैं, छप्पन नाबाद बाईस, सत्तावन नाबाद और लास्ट मैच में छत्तीस नाबाद, हर मैच में टीम के लिए काफ़ी अच्छे रन बना रहे हैं। साहिल राज है नंबर चार या नंबर पाँच पे बैटिंग करेंगे, पैंतीस, नौ, दस नाबाद आठ ये इनकी टॉप इनिंग है, लास्ट मैच में एक रन बनाया। बैटिंग के अलावा दोस्तों ये भी आपको लगभग चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग करवा के देंगे। शुरू के पाँच मैच थे दोस्तों वहाँ पर इन्होंने सिर्फ एक मैच में तीन विकेट निकाले थे, बाकी विकेट नहीं मिले, लेकिन लास्ट के जो दो मैच है वहाँ पर ये तीन विकेट निकाल कर आए हैं। कौशल सिंह दोस्तों मिड ओवर में बल्लेबाजी करते हैं। शुरू के दो मैचेस के अंदर अड़तालीस नाबाद बासठ नाबाद बनाए थे, उसके बाद देखोगे चार, चौदह, एक नाबाद है। बैटिंग के अलावा दोस्तों कभी टीम इनसे एक दो ओवर बॉलिंग करवाती है तो कभी चार ओवर कंप्लीट भी करवा लेती है। अब तक एक मैच में तीन विकेट निकाले थे, बाकी के तीन मैच में कोई विकेट कौशल को नहीं मिल रहा। न्यूजीना का कोई खास अभी तक दोस्तों योगदान नहीं रहा है। इनके बाद यहाँ से युवराज कुमार हैं, एवरेज परफॉर्मर प्लेयर हैं, कभी बैटिंग में मौका मिलता है तो कुछ रन बना सकते हैं, कई बार बॉलिंग में भी ठीक ठाक प्रदर्शन कर लेते हैं। बैटिंग में अब तक अट्ठाईस इनका टॉप स्कोर है, बाकी बैटिंग कुछ खास रही नहीं, मौके भी नहीं मिल रहे। लेकिन बॉलिंग की बात करें तो कभी एक ओवर, कभी तीन ओवर, कभी दो ओवर, कभी चार ओवर, ऐसे टीम इनसे बॉलिंग करवा रही है। शुरू के चार मैच में दो विकेट थे, लास्ट के दो मैच में कोई विकेट इनको नहीं मिला।
इनके बाद विकास कुमार है, हर मैच में दोस्तों लगभग ठीक ठाक सा प्रदर्शन रहा है। शुरू के चार मैच देखोगे तो पांच विकेट हैं, लास्ट के जो तीन मैच है दोस्तों वहां पर थोड़ा सा ये स्ट्रगल कर रहे हैं, सिर्फ एक विकेट पिछले तीन मैच में मिला है, टोटल छः विकेट हैं, लेकिन दोस्तों कभी भी बड़े विकेट निकाल सकते हैं। अभिषेक यादव के बारे में बात करें तो दोस्तों अभिषेक यादव ने शुरू के चार मैच खेले थे, वहाँ पर तीन विकेट निकाले और लास्ट के तीन मैच में तीन विकेट, अब तक सात मैच में सात विकेट निकाल चुके हैं। मोहम्मद आसिफ मंसूरी दोस्तों ये भी तीन से चार ओवर कंप्लीट डालेंगे, लेकिन दोस्तों आप देखोगे शुरू के चार मैच में तो चार विकेट थे, लेकिन लास्ट की जो दो मैच है वहां पर मंसूरी को भी कोई विकेट नहीं मिला। टी कुमार को लास्ट मैच में ऐड जरूर किया था, लेकिन बैटिंग बॉलिंग कुछ भी इनसे नहीं करवाई। बाकी दोस्तों बेंचर्स के प्लेयर में से जो भी चेंज होगा अपडेट आपको पूरे रिकॉर्ड के साथ मिलेगी हमारे टेलीग्राम में, और टेलीग्राम के दो लिंक वीडियो के नीचे मैंने मेंशन कर दिए। अगर लिंक वर्क ना करे तो आप सीधा टेलीग्राम में जाके सर्च कर सकते हैं, आपको टाइप करना है डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सर्च करके जुड़ जाना है टेलीग्राम के अंदर। अब दोस्तों सीधा बात करते हैं हमारी डेमो टीम के बारे में। एस सागर को रखा है विकेट कीपिंग में, एस सेतु वी कुमार ए हुड्डा को रख रहा हूँ मैं बैटिंग में, एस राज सुरवर वी सिंह और कौशल सिंह को ऑलराउंडर में रखा है, आशीष कुमार, विकास कुमार और एस त्रिपाठी को मैंने रखा है अभी के लिए अपने बॉलिंग सेक्शन के अंदर। कैप्टन वाइस कैप्टन दोस्तों इन मैचों में बिल्कुल भी सेफ नहीं रहता। अगर आप दोस्तों बल्लेबाज को बनाओगे तो हो सकता है पहली बॉल पर विकेट गंवा दें, अगर गेंदबाज को बनाओ दोस्तों तो कई बार ऐसे तो चारों में कोई भी विकेट नहीं मिलता। तो जितना ज़्यादा हो सके दोस्तों आप मिनी ग्रैंड लीग या फिर ग्रैंड लीग को ही फोकस करने की कोशिश करना। बाकी दोस्तों मेरी जो भी कोई टीम रहेगी, चाहे स्मॉल लीग की हो या ग्रैंड लीग की हो, वो अपडेटेड टीम है कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ हमारे टेलीग्राम चैनल में आपको मिल जाएगी। तब तक के लिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हर फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम बिल्कुल मिस मत करें। टाइप करें डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सर्च करें। Thank you friends, all the best.